Hello friends! मैं हूँ अनिश्का and welcome to my channel Moot food with Anishka अकसर हम अपने kitchen में aluminium foil का बहुत जादा लेकर लेकिन उसके साथ ही हम cling wrap भी यूज करते हैं जे बहुत बहुत ही बेसिक यूज करते हैや या फिर हम उसका बहुत ज़यदा यूज करते हैं लेकिन इसी cling wrap को हम कितने amazing तरीके से use कर सकते हैं, आज का मेरा ये video उसी से related है और आज मैं आप लोग के साथ share करूँगी cling wrap के great uses और उसके साथ ही कि इस cling wrap को हम किस तरीके से तरीके से तरीके से सही रख सकते हैं और मेरा प्रोमिस है इसके बाद हर इंडियन किचिन में ये क्लेंगराफ जरूर दिखाई देगा तो चलिए शुरू करते हैं क्लेंगराफ हाइक्स के साथ कई बार हमारे पास ऐसे कंटेनर होते हैं जिन में हमें समान जो भी हमारा लेफ्ट ओवर होता है हमें उसे स्टोर करना है और उसके लिए हमारे पास प्रॉपर लेट नहीं है तो उसके लिए हम यूज कर सकते हैं क्लिंगराफ बहुत ही इसे इस तरीके से अगर हम कवर कर दें तो हमारा लेट का प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो जाता है और इसे क्लिंग रैप से कवर करने से कोई भी मॉइश्यर अंदर नहीं जाएगा अधर हम पोटाटोस को माइक्रोवेव में बॉइल करने के लिए पॉलिथिन का यूज करते हैं हम उन्हें पॉलिथिन में डाल कर बॉइल करते हैं विच इस वेरी अनहल्दी तो उसको हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहां पे एक बाउल लिया है जिसमें मैंने पोटाटोस लिये हैं और इस बाउल को मैंने क्लिंग रैप से राप किया है और इसमें मैं कुछ होल्स बना रही हूँ नाइफ के हेल्प से और अब इसे मैं माइक्रोवेफ करूँगी एकॉर्डिंगली आप इसे माइक्रोवेफ कर लीजिए और आप देखेंगे कि आपके पोटाटोस बहुत ही अच्छे तरीके से बॉइल हुए है बहुत सारे लोग जब भी कीचिन में काम करते हैं तो साइड में अपना मोबाईल जारूर यूज करते हैं और हम अपने मोबाईल को अकसर गंदा कर देते हैं किचन का काम करते समय मेरे पास इस प्राप्लम का एक बहुत ही एजिए और सर्यूशन है कि अगर आप अपने mobile को cling wrap से cover करते हैं तो यह देखिए friends उसके बाद भी आप अपने touch screen को easily access कर सकते हैं और आप अपने kitchen के काम को भी easily कर सकते हैं और आपका जो screen है mobile का screen वो बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा friends कई बार ऐसा होता है कि हम जो dough लगाते हैं हमें यह चाहिए होता है कि उस dough में बिल्कुल भी air ना जाये उसे हमें बिल्कुल ऐसे air tight container में ही cover करके रखना होता है तो उस case के लिए cling wrap is the best solution आप किसी भी अपने dough को cling wrap से wrap कर दीजे और उसमें बिल्कुल भी air या moisture अंदर नहीं जाएगा और आपका dough जैसे कि आपको कभी बार पीजा का dough पीजा बेस के लिए आपने dough लगाया है या गार्लिक बेस के लिए हम जो dough लगाते हैं हम सबी के घरो में जब हम dustbin यूज करते हैं तो उसका most neglected part होता है यह उसका lid और यह lid अकसर गंदा हो जाता है और इसे clean करने में भी हमें बहुत सारी problems आती हैं इसके नीचे से lid को हम cling wrap से cover कर दें और इसे अगर आप cling wrap से cover कर देते हैं यूज कर सकते हैं तो हमारे gas का जो पीछे का area होता है वह अकसर खाना बनाने की वज़े से गंदा हो जाता है और उसकी cleaning बहुत ही difficult होती है तो उसकी cleaning को हम easy बना सकते हैं cling wrap के through कि हम यह पूरा जो area है उसे हम cling wrap से cover कर सकते हैं तो friends यह देखिए gas के पीछे का जो इतना भी area था मैंने इसे cling wrap से cover कर दिया है और इसके बाद जब भी हम खाना बनाएंगे तो जो भी उसके चीटे आते हैं तो वो सब हमारे cling wrap पर आएंगे और जब भी वो गंदा हो जाएगा तो हम इसे easily change कर सकते हैं friends अकसर ही हम bread के sandwiches या bread jam अपने traveling purposes के लिए या kit से फिन में pack करते हैं और जब भी उन्हें हम खाने के लिए जाते हैं तो उनका जो outer surface होता है वो अकसर hard हो जाता है तो friends इसके लिए हम cling wrap में sandwiches रखेंगे अगर आप खाएंगे तो यह बिल्कुल ही fresh निकलेंगे sir हम जब भी salad advance में cut करके रखते हैं तो अगर आप उन्हें सिफ एक normal plate से cover करेंगे तो उतना ही काफी नहीं होता है हमारा salad fresh नहीं रहता है तो उसको fresh रखने के लिए आप उसे simply click wrap से wrap कर दीजे friends click wrap से cover करने के बाद आपका salad एकदम fresh रहेगा कई बार हम market से cake लाते हैं या फिर हम घर में भी cakes या muffins बचों के लिए अपने लिए बेक करते हैं और इन cakes को store करने के लिए हमारे पास कई बार proper containers नहीं होते हैं उनका जो bread वाला portion होता है अगर हम उन्हें ऐसे ही खुले में उठा के रख दे फ्रिज में या बाहर तो वह अक्सर हाड हो जाता है तो उसको hard होने से बचाने के लिए आप किसी भी plate में अपने muffins या cakes को रखके उन्हें क्लिंग रैप से wrap कर दीजे और आपका cake बिल्कुल fresh, moist और soft रहेगा अक्सर हम मार्केट से fresh bananas लेकर आते हैं लेकिन एक या दो दिन के अंदर ही बहुत ही जल्दी ripe हो जाते हैं तो उन्हें जल्दी ripe होने से बचाने के लिए उनके जो ये edge होता है तो ये stem है इसके stem वाले part पर अगर आप इसे cling wrap से cover कर दे अच्छे से तो आपके bananas जल्दी ripe नहीं होंगे आपको अपने fruit या vegetable को half cut करके fridge में रखना है और उसे fresh भी रखना है the best idea is to use cling wrap यहाँ पर देखिए मैंने इस vegetable को ये मेरा jack fruit है इसे मैंने cling wrap से wrap कर दिया है और इसे मैं easily अपने fridge में रख सकती हूँ इसको wrap करने से नहीं मेरा fridge गंदा होगा और नहीं ये मेरे fruit गंदा होगा और प्लस इसका जो moisture है जो इसकी freshness है मेरे fruit या vegetable की वो भी बरकरार रहेगी अक्सर हम जब भी kids को traveling के time या घहर पर आप उन्हें juices या कुछ भी cold drinks अगर आप उन्हें glasses में देते हैं तो वो अक्सर ही इधर उधर गिरा देते हैं तो उसको बचाने के लिए मेरे पास एक बहुत ही अब जब भी उन्हें रखते हैं तो उसके बाद वो थोड़ा बहुत स्पिल कर जाती है और इसके वज़े से हमारे बैक्स जो ते वो गंदे हो जाते हैं और हमारे लिए काफी सारा cleaning work बढ़ जाता है तो उस cleaning work को बचाने के लिए हम अपने जो भी लांच बॉक्स है उसे हम क्लिंग राप से राप कर सकते हैं और उसके बाद आप देखेगा कि आपका जो भी कारी है वो आज़ेश रही कि बिल्कुल भी बिस्पिल दे ही करेगी अक्सर जो हमारे leftover rice होते हैं और उन्हें अगर हम बिना lid से cover किये फ्रिज में रख दें तो आप देखेंगे कि वो हाड हो जाते हैं तो और कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास इसे containers होते हैं जिनके proper lid नहीं होते हैं तो उसके लिए मेरे पास एक बहुत easy और quick solution है कि आप उसे cling wrap से wrap करके उस container को रखें और आपके rice बिल्कुल fresh रहेंगे उन्हें जो moisture है वो वैसे ही intact रहेगा और वो बिल्कुल भी hard नहीं होंगे प्रेंट्स कई बार क्या होता है कि cling wrap हमारी इस तरह से stick हो जाती है और निकलती नहीं है especially summer time पे हमारी जो cling wrap होती हो इस तरह से stick हो जाती है तो इसको सही करने के लिए आप इस cling wrap को रेफ्रिजरेट कर दीजे इसे आप फ्रीजर में उठाके रख दीजे और अगर आप एक घंडे बाद देखेंगे तो यह बहुत easily निकल आईगी तो friends इतने सारे users देखने के बाद I'm sure कि आप लोगे kitchen में भी आज के बाद cling wrap जरूर होगा और इसके साथ साथ अगर आपको इस cling wrap वीडियो हाक में एक भी हाक अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को like करना तो जरूर बनता है और उसके साथ ही इसे आप अपने friends और family के सारे शेयर करना बिल्कुल भी न भूले और अगर आप मेरे चानल पर नाए है तो जल्दी से मेरे चानल को subscribe करके वो छोटू सा bell icon जरूर प्रेस कर दीजेगा तो चलिए मिलते हैं मेरे next video में तब तक के लिए बाई